हेलो दोस्तों, Fantastic Flavour Food में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे बचे हुए चावलों से एक बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। बनाना बहुत ही आसान है और घर में रखे कुछ ही सामान से हम इसे बना करके तैयार करेंगे। अगर आपके घर में भी चावल बच जाते हैं तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए। तो यहाँ पे एक कप चावल मैंने ले लिए हैं, लगभग एक कप के करीब हैं और ये ठंडे चावल हैं, इन्हें गर्म करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम क्या करेंगे, इन चावलों को मिक्सर ग्राइंडर में डाल करके पीसना है हमें। तो चूँकि अगर हम सिर्फ चावल से इसे बनाएंगे तो ये नाश्ता चिपचिपा बनेगा, इसलिए हम इसमें आधा कप बेसन इस्तेमाल करेंगे और जितना बेसन लिया है उतना ही हमें इसमें दही लेना है। तो दही बढ़िया खट्टा लेना है हमें और इसके बाद जितना हमने दही डाला है उतना ही हमें इसमें पानी डाल करके इसे बढ़िया से पीस लेना है। तो ये लीजिए, मैंने इसे बढ़िया से पीस लिया है। अब थोड़ा सा मिक्सर जार में पानी डाल करके उसे भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो आप देख सकते हैं बैटर बढ़िया से हमारा स्मूथ पीस करके तैयार हो गया है। तो अब हम यहाँ पे फ्लेवर के लिए इसमें ऐड कर देंगे दरदरा कुटा हुआ मिर्ची और अदरक। तो यहाँ पे मैंने एक इंच अदरक के टुकड़े को और तीन चार मिर्ची को अच्छे से कूट लिया है और इसे ऐड कर दिया है। अब इसके बाद यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे और हमारे नाश्ते को और भी टेस्टी और फ्लफ़ी बनाने के लिए हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे बारीक वाली सूजी। तो यहाँ पे मैंने एक कप सूजी का इस्तेमाल किया है। तो आप यहाँ पे चाहें तो बारीक वाली सूजी या फिर मोटी वाली सूजी कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे हम उपमा बनाते हैं। तो लीजिए, इसे मैंने अच्छे से मिला लिया है। अब सूजी को हम रेस्ट करने देंगे, तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने केक टिन ले लिया है, इसे मैं अच्छे से ग्रीस कर लूँगी। आप चाहे तो इस तरीके की थाली ले लें जिसका एजेस जो है वो उठा हुआ रहे। इस तरीके से कोई भी बर्तन में आप बना सकते हैं। तो लीजिए, दस मिनट हो गए हैं और सूजी भी बढ़िया से सेट हो गई है। अब आप देख सकते हैं बैटर पहले से थोड़ा सा थिक हो गया है। तो इसमें हम दो टेबल स्पून के करीब पानी ऐड करेंगे और इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद मैं आपको कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ, बिल्कुल इस कंसिस्टेंसी तक होना चाहिए। तो अब अपने नाश्ते को और भी टेस्टी यमी बनाने के लिए हम इसमें ऐड कर देंगे डेढ़ चम्मच के करीब चीनी। तो यहाँ पे आप चीनी पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि हमने दही डाला है ना तो खट्टा मीठा टेस्ट आएगा, बहुत ही बढ़िया लगेगा। और इसके बाद यहाँ पे हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा। जो खाने का सोडा होता है ना, बस वही सोडा हमें इसमें ऐड कर देना है। आप इसकी जगह पे इनो फ्रूट सॉल्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आधा पाउच डालिएगा, पूरा नहीं। तो यहाँ पे जो हमने केक टिन तैयार करके रखा था उसे इसमें ऐड कर देंगे। और इधर दूसरी तरफ मैंने पहले ही कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। इस तरीके का कोई स्टैंड रख दें या फिर आप कटोरी रख दें। और हाँ, ध्यान रहे कि पानी का लेवल जो है वो थोड़ा आप ज़्यादा रखिएगा, ताकि जो हमारा नाश्ता है वो अच्छे से स्टीम हो जाए, क्योंकि इसे स्टीम होने में 20 मिनट लगता है। तो टोटली 20 मिनट में ये बढ़िया से पक कर के तैयार हो जाएंगे। तो मीडियम फ्लेम पे मैंने इसे 20 मिनट पकाया। आप देख सकते हैं टूथपिक बढ़िया क्लियर आ रही है। तो इस तरीके से हमें इसे पका लेना है और ठंडा होने के बाद थोड़े से एजेस को हम स्क्रैप कर लेंगे और हल्का सा बस इसे टैप करेंगे और ये हमारा मज़ेदार सा नाश्ता बन करके तैयार हो जाएगा। ये देखिए। तो चलिए अब अपने नाश्ते को बढ़िया सा शेप दे देते हैं। तो मैं इसे आपको दिखाती हूँ कितना स्पॉन्जी हुआ है, कितना जालीदार बना है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस बन करके तैयार होता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको याद दिलाना चाहूँगी, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अगर आप ये रेसिपी फेसबुक पे देख रहे हैं तो मेरे पेज को लाइक और फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो ये देखिए इसका टेक्सचर कितना बढ़िया, कितना स्पॉन्जी, जालीदार बन करके हमारा नाश्ता तैयार हुआ है। तो लीजिए, इसे मैंने इस तरीके से लंबे आकार में कट किया है। आप चाहे तो इसे स्क्वायर में भी कट कर सकते हैं। इसे अब हम बढ़िया सा तड़का देंगे। तो एक तड़के पैन में मैंने एक चम्मच तेल गरम किया है, उसमें डालेंगे एक चम्मच सरसों, आधा चम्मच जीरा, इसी के साथ हरी मिर्ची ऐड किया है मैंने, थोड़ा सा करी पत्ता ऐड करेंगे और एक से डेढ़ चम्मच के करीब सफ़ेद वाला तिल ऐड करेंगे। जब ये सारी चीज़ें अच्छे से क्रैकल होने लगे तो इसमें हम ऐड कर देंगे एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। तो जैसे ही हम मिर्च पाउडर ऐड करेंगे तो हमें फ्लेम को एकदम लो कर देना है और लो फ्लेम पे इसे हमें दो सेकंड के लिए पका लेना है। उसके बाद हमने जो नाश्ता काट करके रखा था उस नाश्ते को हमें इस तरीके से अरेंज कर देना है, अच्छे से सेक लेना है। यहाँ पे फ्लेम को आप मीडियम कर दीजिए और इसके बाद इसे उलटते पलटते हुए चारों तरफ से बढ़िया से सेक लीजिए। आप देखेंगे कि इसमें बढ़िया सा स्पॉट पड़ गया है और इसका टेस्ट दोगुना बढ़ जाएगा। तो लीजिए, ये बन के तैयार है हमारा ये बहुत ही मज़ेदार सा नाश्ता। तो अब जब भी कभी आपके घर में चावल बचे तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर बना करके देखिए। मेरे कहने से एक बार ज़रूर बना करके देखिए, आपको ये नाश्ता बहुत पसंद आएगा। एकदम सॉफ्ट, एकदम जालीदार ये नाश्ता बन करके तैयार होता है। बच्चों को, बड़ों को, सभी को पसंद आएगा। आप ये नाश्ता बना करके बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। ये ठंडे होने के बाद भी बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। तो I hope आज की रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है। मिलते हैं एक और रेसिपी के साथ। Till then take care and bye.